चौबीस लोकसभा चुनाव के छठे फेज की अट्ठावन सीटों पर सुबह सात बजे से ही वोटिंग जारी है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, सोनिया गांधी अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए पहुँच चुकी हैं। राहुल गांधी भी उनके साथ इन तस्वीरों में दिल्ली से लाइव नजर आ रहे हैं। विजय लक्ष्मी हमारे साथ लगातार बनी हुई है। विजय लक्ष्मी, जिस पोलिंग बूथ पर आप हैं वहाँ राहुल और सोनिया पहुँच चुके हैं अपना वोट कास्ट करने के लिए।
राहुल गांधी और सोनिया गांधी
जी बिल्कुल, देखिए राहुल और सोनिया गांधी दोनों अभी चंद मिनटों पहले यहाँ पर पहुँचे हैं। हमारे कैमरा पर्सन अनिल मिश्रा ने आपको तस्वीरें भी दिखाई। दोनों नेता यहाँ पहुँच गए। नई दिल्ली की सीट बड़ी ही हाई प्रोफाइल कॉन्स्टिट्यूएंसी है। अटल बिहारी वाजपेयी से लेकर लालकृष्ण आडवाणी तक बड़े तमाम नेता इस सीट को रिप्रेजेंट करते आए। बहरहाल ऐसा पहली बार होगा कि congress के किसी प्रत्याशी को नहीं बल्कि आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी को राहुल और सोनिया वोट करेंगे, क्योंकि नई दिल्ली सीट गठबंधन में आम आदमी पार्टी को दी गई है। यहां पर मुकाबला बांसुरी स्वराज वर्सेस सोमनाथ भारती है और सोनिया गांधी और राहुल गांधी अब से थोड़ी देर पहले यहां पर पहुंचे हैं। अपना वोट कास्ट करके जब बाहर आएंगे तो हम जरूर कोशिश करेंगे कि उनसे बातचीत करें। लेकिन जिस तरह से मैंने बताया कि नई दिल्ली एक बहुत ही हाई प्रोफाइल लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी है। दस साल हालांकि मीनाक्षी लेखी यहाँ से सांसद रही, इस बार उनका टिकट कटा और बांसुरी स्वराज चुनावी मैदान में है। सुषमा स्वराज की लेगेसी है और इसके अलावा एक बड़ा सशक्त महिला चेहरा भी बांसुरी स्वराज हैं भारतीय जनता पार्टी का। तो मुकाबला इस बार दिलचस्प है नई दिल्ली की लोकसभा सीट पर और ऐसा पहली बार भी हो रहा होगा कि congress के नेता जो हैं अपने किसी प्रत्याशी को वोट न डाल करके गठबंधन के जो पार्टी है आम आदमी पार्टी उसके प्रत्याशी को वोट यहां पर देंगे। और इस बार मुकाबला इंडिया गठबंधन बनाम एनडीए या बनाम bjp है। तो देखना होगा, bjp जरूर 400 पार के दावे की बात कर रही है और congress पार्टी लगातार कह रही है कि ये दावा जो है ये नहीं होगा और congress पार्टी जो है उनको रोकने में इस बार कामयाब होगी। बहरहाल आज छठा चरण है मतदान का और आज दिल्ली की तमाम सीटों पर, इसके अलावा हरियाणा की तमाम सीटों पर आज ही के फेज में पोलिंग हो रही है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश, बिहार और बंगाल की भी तमाम सीटें हैं। बहरहाल राहुल गांधी और प्रियंका गांधी अभी अंदर पोलिंग बूथ पर गए हुए हैं। थोड़ी देर में पोलिंग करके वो बाहर निकलेंगे तो हम जरूर कोशिश करेंगे उनसे बातचीत करने की और जानने की कि क्या वो देखते हैं इस चुनाव में, क्योंकि ये छठवां फेज है और उसके बाद बस एक फेज ही बचेगा एक जून को, जो अंतिम फेज होगा चुनाव का। तो अब यहाँ पर थोड़ी देर पहले राहुल गांधी और सोनिया गांधी पहुंचे हैं। अब इंतजार किया जा रहा है कि वो वोट डाल करके बाहर आए तो ताकि मीडिया उनसे पूछ सके कि किस तरह का उनको लग रहा है, क्या असेसमेंट उनका चुनाव को लेकर अब तक है।
विजय लक्ष्मी, अगर वोटिंग परसेंटेज की बात की जाए, लगभग दो घंटे चालीस मिनट का वक्त बीत चुका है जब से वोटिंग की प्रक्रिया शुरू हुई है। कितने प्रतिशत मतदान हुआ है? और इस बार जो एक दिलचस्प चीज देखने को मिली है वो ये कि दिल्ली में जो महिला वोटर्स हैं उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ एनरोलमेंट कराया है, उनकी संख्या ज्यादा है।
आ, बिल्कुल देखिए जहां तक महिला वोटर्स की है और पिछले दिनों में अगर आपने देखा होगा कि एक पैटर्न है, वो चाहे विधानसभा के चुनावों का पैटर्न हो चाहे लोकसभा के चुनावों का पैटर्न हो, उसमें महिला वोटर्स के आ, वोट करने का एक पैटर्न है, उनकी एक पसंद है, उनके अपने अलग एक मुद्दे हैं।
हम्म।
अगर कुछ दशकों पहले की बात की जाए तो माना जाता था कि महिला वोटर्स पुरुष वोटर वोटर से इन्फ्लुएंस होकर के अपना वोट करती हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब एक पैटर्न होता है, जो महिला वोटर्स हैं उनकी भी अपनी चॉइसेस होती है, अपने कैंडिडेट या अपने अलग मुद्दे होते हैं जिसको लेकर के वो आ, किसी उम्मीदवार को चुनती हैं।
जी, चूंकि मुद्दों का आपने जिक्र किया तो अभी हम कुछ महिलाओं को बात करते हुए भी इस बुलेटिन में सुन रहे थे, उनका साफ तौर पर यह कहना है कि रोजगार, एजुकेशन और महिला सुरक्षा ये उनके प्रमुख मुद्दे हैं।
और इस बार उनका रजिस्ट्रेशन जिस तरह से आपने बताया उसमें भी
बहरहाल ये पहला मौका होगा जब सोनिया गांधी अपनी पार्टी के प्रत्याशी को नहीं बल्कि आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी को वोट देती हुई नजर आएंगी। चूंकि जो गठबंधन दिल्ली में congress और आम आदमी पार्टी के बीच हुआ है वो सीट आम आदमी पार्टी के पास गई है।
आ, बिल्कुल, और आ, जब congress आम आदमी पार्टी के साथ इनफैक्ट नेगोशिएशन भी कर रही थी सीटों का, तो बड़े लाइट हार्टेड वे में congress के नेता कहते थे कि हम नई दिल्ली सीट चाहते हैं आ, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारे नेता जाएं और किसी और पार्टी के आ, जो है नेता उसको वोट करके आए। तो ये हार्ट लाइट हार्टेड वे में एक कम्युनिकेशन या एक बातचीत उस दौरान जरूर हुआ करती थी। congress पार्टी ने दावेदारी भी जरूर रखी इस सीट पर, लेकिन आम आदमी पार्टी और congress के बीच में सहमति नहीं बनी और अंत में ये सीट
जी, और हमें वो वक्त भी याद है कि जब दिल्ली में आ, सीट शेयरिंग को लेकर बात चल रही थी congress और आम आदमी पार्टी में, उसमें वक्त भी बहुत ज्यादा लगा था और बहुत तरह की खबरें सामने आई थी। बहरहाल आज मतदान हो रहा है। मेरे सहयोगी पवन नारा भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, पवन का रुख कर लेते हैं। पवन, वहां किस तरह से माहौल है? मैं आपके साथ कुछ लोगों को भी खड़े हुए देख रही हूं, मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए पहुंचे हैं।
बिल्कुल ज्योत्सना, इस वक्त मैं जीके वन इलाके में हूं और यहां कृषि विहार में ये एमसीडी स्कूल है जहां वोटिंग है।
हम्म।
पॉश इलाका है, एक एक करके वोटर आ रही हैं, लगातार तांता लगा हुआ है लेकिन लाइन नहीं है। यंग वोटर हैं तो इनका एक रिएक्शन था स्पेशल। क्या कहना चाह रहे थे कल के शो के बारे में?
पवन, मैं रोक रही हूं आपको। ये ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, राहुल गांधी और सोनिया गांधी अभी कुछ देर पहले ही पोलिंग बूथ पर पहुंचे थे, यहां पर अपना वोट कास्ट किया था। तस्वीरों में नजर आ रहा है राहुल गांधी सेल्फी लेते हुए दिख रहे हैं। इन तस्वीरों को देखकर ये भी समझ में आ रहा है कि शायद उन्होंने अपना वोट कास्ट कर लिया है और अब यहाँ पोलिंग बूथ से बाहर जाते हुए वो नजर आ रहे हैं। राहुल गांधी हैं, उनकी मां सोनिया गांधी हैं, यहाँ वोट कास्ट करने के लिए पहुंचे। और सबसे जो दिलचस्प बात यह है कि पहली बार ऐसा मौका है जब सोनिया गांधी, राहुल गांधी अपनी पार्टी के प्रत्याशी को वोट नहीं बल्कि आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी को वोट देने के लिए पहुंचे। ये तस्वीरें लगातार आप देख रहे हैं, गाड़ी में बैठ चुके हैं राहुल गांधी और अब यहां से आगे की तरफ, बाहर की तरफ जाते हुए।
तो ये आप दिल्ली से तस्वीरें देख रहे हैं। पोलिंग बूथ पर पहुँचे थे राहुल और सोनिया गांधी वोट कास्ट करने के लिए। वीवीआईपी पोलिंग बूथ ये है। सुबह से ही वीवीआईपीज के आने का सिलसिला जारी है और अभी राहुल गांधी और सोनिया गांधी यहाँ पर अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए पहुँचे। पवन का वापस रुख कर लेते हैं। पवन, राहुल गांधी, सोनिया गांधी तो वोट कास्ट कर चुके हैं। ग्रेटर कैलाश जिस पोलिंग बूथ में आप मौजूद हैं वहां किस तरह की स्थिति?
देखिए, लगातार वोटिंग के लिए लोग आ रहे हैं, लंबी कतारें नहीं है, पौष इलाका है लेकिन लगातार आ रहे हैं। और वोटिंग के बीच हमें एक नन्हा फैन मिल गया IndiaTV का। आपने कौन सा इंटरव्यू देखा और किसको लेकर आप बात करना चाह रहे थे?
मोदी जी से।
मोदी जी का इंटरव्यू देखा?
हाँ, बहुत अच्छा लगा कि इससे पहले हजार लोग आए, इतने मैं बहुत खुश हो गया, मेरे बहुत फैमिली अच्छा लगा।
अच्छा लगा। तो ये कह रहे हैं, मैम से बात कर लेते हैं, वोट की बात है। मैम, आप वोट डाल के आए, एक महिला के तौर पर किन मुद्दों पर आप वोट डाल रहे हैं, किस बात पर आपको वोट दे?
महिला के तौर पे मैंने वोट दिया है देश की तरक्की को देखते हुए, महिलाओं के लिए जो सुविधाएँ बढ़ रही हैं और समाज में उनके लिए जो और हम वैकेंसीज और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट कर रहे हैं और उनको जो इज्जत मिल रही है हर तरीके से, हर तरीके से उसके लिए मैंने वोट दिया है। और मैं बिल्कुल चाहती हूँ हमारा देश और तरक्की करे, औरतें और, और तरक्की करें और हम सब आगे बढ़ें। Thank you.
औरतों को मौका मिला है पिछले दस साल में,
बिल्कुल मिला है और, और आई थिंक और ज़्यादा ही मिलेगा।
तो विमेन एम्पावरमेंट पर वोट करने की बात कह रही हैं, कह रही हैं कि देश में जो तरक्की हुई है उसमें विमेन की हिस्सेदारी हुई है, उसके आधार पर वोट कर रहे हैं। पौष इलाका है, बावजूद इसके सुबह से ही एक एक करके लगातार वोटर्स यहां पहुंच रहे हैं।
जी पवन बने रहिए, अमित पालित का रुख कर लेते हैं। पश्चिम बंगाल से अमित हमारे साथ जुड़े हैं। अमित, पश्चिम बंगाल की बात की जाए तो आज छठे चरण में आठ सीटों पर मतदान होना है और नंदीग्राम सीट की मैं बात करना चाहूंगी, जिस सीट पर आज वोटिंग हो रही है। हमने देखा कि किस तरह यहाँ हिंसा भड़क गई थी, लेकिन अभी वहां किस तरह के हालात हैं और वोटर्स कितनी संख्या में अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए पहुंच रहे हैं सुबह से।
देखिए ज्योत्सना, अगर हिंसा की बात की जाए तो वो जो तमलुक लोकसभा सीट है उसी में नंदीग्राम विधानसभा पड़ता है, इसी का एक और विधानसभा सीट पड़ता है महेश दल। महेश दल में ही ये एक हत्या हुई है। आरोप लगाया जा रहा है कि टीएमसी वाले का कहना है कि उनके कर्मी थे जिसके ऊपर bjp वालों ने हमला किया, जिसमें उनकी मौत हुई है। बहरहाल मैं जिस जगह पर इसमें मौजूद हूँ ये नंदीग्राम है और मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं ये पोलिंग बूथ है नंदायक बाड़, ये जो प्राथमिक विद्यालय है यहाँ पर शुभेंदु अधिकारी वोटिंग करने आएंगे। शुभेंदु अधिकारी का पोलिंग बूथ है। अगर मैं बात करता हूं कि आज बंगाल के चुनाव की, तो आठ सीटों पर वोटिंग हो रही है। आठ में से 2019 में bjp ने आठ में से चार सीटें अपने खाते में किए थे और जो बाकी चार थे वो टीएमसी के खाते में गए थे। लेकिन इस बार बहुत इंटरेस्टिंग इसलिए रहने वाला है क्योंकि बांकुरा, पुरुलिया, उसके अलावा झाड़ग्राम ये और साथ ही साथ मिदनापुर, ये चार सीटें थी जो bjp ने जीती थी और उसमें से दो ऐसी सीटें हैं जो शुभेंदु अधिकारी के परिवार की थी, जिसमें एक कांथी है और दूसरा हो गया तुमलुक, जहां पर इस वक्त मैं मौजूद हूं।
ये दोनों ही सीटें मानी जाती है कि जो अधिकारी परिवार इनका वर्चस्व यहाँ पर है। इस बार अगर ये दोनों सीटें शुभेंदु अधिकारी की वजह से अगर bjp को मिल जाती हैं तो ऐसे में bjp और अगर अपने पिछले टैली को रिटेन करती है, यानी चार सीटों को रिटेन करती है, तो bjp का जो ग्राफ और बढ़ेगा और चार सीटें जो से बढ़कर वो छह सीटें हो जाएंगी। लेकिन घाटाल लोकसभा को भी लेकर बहुत जबरदस्त यहाँ पर इस वक्त आप कह सकते हैं कि टक्कर है, क्योंकि दोनों ही तरफ दो यहाँ के स्टार हैं। एक है देव जो कि लगातार अपने दो चुनाव जीत चुके हैं, यहाँ से तीसरी बार चुनावी मैदान में उतरे हैं। देव अधिकारी सुपरस्टार है बंगाला फिल्मों के, उनके खिलाफ जो उतरे हैं वो bjp के एमएलए हैं खड़गपुर से हिरौन। अब हिरौन लगातार उनको टक्कर दे रहे हैं, तो ऐसे में देखना अगर घटाल निकल जाता है तो ऐसे में मिदनापुर की जो चार सीटें जो अधिकारी परिवार जिनका कहते हैं कि इस पर वर्चस्व है, तो फोर जीरो हो जाएगा, जो ममता बनर्जी के लिए बहुत बड़ा झटका होगा, क्योंकि नंदीग्राम में ममता बनर्जी को चैलेंज करके शुभेंदु अधिकारी ने दो हज़ार उन्नीस में हरा दिया था। उससे बड़ी बात यह भी देखने को मिलती है क्योंकि झारग्राम और साथ ही साथ बांकुरा और पुरुलिया तीन ऐसी जगह है जहां विधानसभा में bjp ने अच्छा नहीं किया था, तो ऐसे में bjp के लिए बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा। लेकिन क्योंकि शुभेंदु अधिकारी के आने से दो सीटों पर bjp को बढ़त दिख रही है, तो हो सकता है कि bjp यहां पर इवन कर जाए। और सबसे बड़ी बात है कि जो इसके बाद का फेज का चुनाव आने वाला है एक जून को, bjp के लिए बहुत मुश्किल है वहां पर सीटें वहां अपने लिए लाना, क्योंकि पूरी तरह से टीएमसी का गढ़ माना जाता है कोलकाता रीजन और साथ ही साथ साउथ बंगाल। और bjp के लिए आज का जो चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि bjp यहां पर जितना मर्जी चाहे अपने टैली को बढ़ा सकती है, क्योंकि उनके साथ शुभेंदु अधिकारी का परिवार है और साथ ही साथ इस इलाके में मिदनापुर, पुरुलिया, बांकुरा में bjp की अच्छी खासी पकड़ मानी जा रही है। एक और जो यहां पर दिक्कत आ सकती है वो है कि अभी से मौसम थोड़ा बहुत आप देख रहे हैं कि बादल छा गए हैं, क्योंकि साइक्लोन आने की संभावना जताई गई है।
जी।
छब्बीस और सत्ताईस तारीख को यहां पर तेज साइक्लोन आएगा, तूफान आने जा रहा है और अगर मौसम खराब होता है तो ऐसे में वोटिंग पर असर पड़ सकती है। लेकिन फिलहाल जो शुभेंदु अधिकारी का यहां पर पोलिंग बूथ है, शुभेंदु अधिकारी आने वाले हैं थोड़ी देर में, लेकिन यहां पर लोग आपको कम नजर आएंगे। काफी एक गांव है, इस गांव के तमाम लोग यहां पर लगातार सुबह से वोटिंग करने के लिए आ रहे हैं और इस इलाके में शुभेंदु अधिकारी की पकड़ है। लेकिन आपको मैं बताऊं कि जो ममता बनर्जी है ना, यहां पर ही आके एक बड़ा आरोप लगाया था शुभेंदु अधिकारी पर। उन्होंने सोचा था कि शायद इस बयान के साथ यहां पर चीजें घूम सकती है, शुभेंदु अधिकारी के खिलाफ जा सकती है। उन्होंने कहा था कि नंदीग्राम में जो हिंसा हुई थी वो शुभेंदु अधिकारी ने सीपीएम के साथ मिलकर की थी, जिसके बाद यहां पर शुभेंदु अधिकारी भड़क गए थे उनके ऊपर। उन्होंने कहा था कि उन पर झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं क्योंकि ममता बनर्जी उनके पॉपुलैरिटी से इस इलाके में डर रही हैं। दूसरी बड़ी बात है कि जिस तरह से ममता बनर्जी ने चाहे रामकृष्ण मिशन हो या फिर भारत सेवा संघ हो और इस्कॉन हो, इसको लेकर जो बयान दिया था कहीं ना कहीं वो लोगों के बीच बहुत ज्यादा पच नहीं रहा है, लोग उसको पसंद नहीं कर रहे हैं और इसका असर ना सिर्फ आज के चुनाव में देखने को मिलेगा बल्कि इसका असर पड़ेगा एक तारीख को, एक जून को होने वाले चुनाव में, क्योंकि इस चाहे इस्कॉन हो चाहे वो फिर रामकृष्ण मिशन हो, उसका एक बहुत अच्छा आप कह सकते हैं कि बेस है, फॉलोअर्स है जो कोलकाता रीजन और साथ ही साथ उसके आसपास के इलाके में रहते हैं।
जी। हम्म। और वो जो विवाद हुआ था वो विवाद भी दर्शकों को मालूम है कि किस तरह से ममता बनर्जी ने रामकृष्ण मिशन इस्कॉन पर आरोप लगाए थे, जिससे साधु संत नाराज हो गए थे।
ज्योत्सना।
अब बहरहाल देखना है कि नाराजगी का फायदा नुकसान किसे मिलता है। बिहार का रुख कर लेते हैं। नीतीश चंद्र बिहार से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आ, लेकिन उससे पहले आपको ये बता दें कि छठे दौर के चुनावों में आज अट्ठावन लोकसभा सीटों पर वोटिंग लगातार जारी है और मतदान केंद्र से हर एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं।
हम्म।
वहीं जो अपडेट है वो ये कि शुरुआती दो घंटों में यानी कि सुबह नौ बजे तक दस दशमलव आठ दो फीसद वोटिंग हो चुकी है। सुबह नौ बजे तक बारह फीसद बारह दशमलव तीन तीन फीसद वोटिंग उत्तर प्रदेश में हो चुकी है। वहीं राजधानी दिल्ली की बात की जाए तो शुरुआती दो घंटों में आठ दशमलव नौ चार फीसद लोग अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर चुके हैं। हरियाणा की भी सभी सीटों पर आज वोट डाले जा रहे हैं और ऐसे में शुरुआती दो घंटों में आठ दशमलव तीन एक फीसद लोग घर से निकलकर मतदान कर चुके हैं। जम्मू कश्मीर की एक सीट के लिए आज वोट हो रहा है और अब तक आठ दशमलव आठ नौ फीसद लोग वोटिंग कर चुके हैं। वहीं उड़ीसा में भी दो घंटे में सात दशमलव चार तीन फीसद लोग मताधिकार का इस्तेमाल कर चुके हैं। झारखंड की चार सीटों के लिए आज मतदान जारी है। सुबह नौ बजे तक का जो आंकड़ा है वो ये बता रहा है कि ग्यारह दशमलव सात चार फीसद लोग मताधिकार का इस्तेमाल कर चुके हैं। वहीं पश्चिम बंगाल की आठ सीटों पर आज वोट डाले जा रहे हैं, जिसमें सोलह दशमलव पांच चार यानी कि जो सबसे ज्यादा फीसद है, सबसे ज्यादा परसेंटेज है, वो पश्चिम बंगाल का ही है। यहां पर इतनी वोटिंग हो चुकी है। नीतीश चंद्रा का रुख कर लेते हैं। नीतीश, अगर बिहार की बात की जाए तो बिहार में भी आज आठ सीटों पर वोट कास्ट किए जा रहे हैं। सुबह तक कितने प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है और किन मुद्दों को ध्यान में रखकर आम जनता वोट कास्ट कर रही है?
देखिए ज्योत्सना, मैं वैशाली में हूँ। आज वोटिंग तो कई जगहों पे हो रही है, लेकिन वैशाली इस मायने में अलग है कि लोकतंत्र की ये जननी है। यहाँ से लोकतंत्र की शुरुआत हुई थी। एक बहुत लंबा सफ़र तय किया है वैशाली ने। लिच्छवी गणराज्य की स्थापना हुई थी और यहाँ के लोग जो है उस समय शासक को अपने जनता चुनती थी। तो वैशाली इस मायने में अलग है और उसकी तस्वीर यहाँ नज़र भी आ रही है। आप तस्वीरों में देखिए कितनी लंबी कतार है महिलाओं की और पुरुषों से ज़्यादा लंबी कतार महिलाओं की नज़र आ रही है। पिछले चरण में भी हमने देखा कि बिहार में जिन पांच सीटों पर वोटिंग हुई थी उनमें महिलाओं का जो वोटिंग प्रतिशत था पुरुषों के मुकाबले बहुत ज़्यादा था, करीब पाँच से दस प्रतिशत का फासला था। तो इस चरण में भी ये तस्वीर देखने को मिल रही है। और इस चरण में जहां वैशाली में मैं हूं, मुन्ना शुक्ला को आरजेडी ने उम्मीदवार बनाया है और उनका मुकाबला रामविलास पासवान की जो पार्टी है चिराग पासवान की अब लोक जनशक्ति पार्टी, उनकी वीणा देवी से है। देखिए, लालू यादव ने इस बार कई प्रयोग किए हैं बिहार में जातीय समीकरण को लेकर। उसकी, उसका एक प्रयोग वैशाली में भी किया है। जो एनडीए का कोर वोट बैंक माना जाता रहा है उसमें सेंध लगाने की कोशिश की है।
मुन्ना शुक्ला भूमिहार जाति से आते हैं और जो भूमिहार जाति का वोट माना जाता है कि वो bjp का कोर वोट बैंक है, तो लालू यादव ने भूमिहार को यहाँ से खड़ा कर दिया, जबकि राजपूत यहाँ से अक्सर चुनाव लड़ते रहे हैं। रघुवंश प्रसाद सिंह जो कि जिनका निधन हो चुका है, पांच बार यहाँ से चुनाव जीत चुके हैं और अक्सर देखा गया है कि राजपूतों के बीच ही यहाँ लड़ाई होती रही है उम्मीदवारों के बीच, लेकिन लालू यादव ने एक नया प्रयोग किया, तो ये देखना है कि ये प्रयोग कितना कामयाब होता है। इसी तरह कई दूसरे क्षेत्रों में भी लालू यादव ने अपने एम वाई समीकरण में कुछ जोड़ने के लिए एक प्रयोग किया है। कई जगह वैश्य को, कहीं कुशवाहा को, फिर निषाद को उन्होंने जोड़ा है। तो लालू यादव के प्रयोग की परीक्षा होनी है। अब मैं जो लोग हैं उनसे बात कर कोशिश करता हूँ। क्या नाम है आपका?
रोशन खातून।
अच्छा, तो कैसा काम हुआ आपके इलाके में? पाँच साल में काम हुआ यहाँ पे?
काम कथी महंगाई तो है।
हाँ, अच्छा, तो आप लोग खाना बना के आई हैं या अभी पहले वोट डालना तय किया है?
नहीं, अभी खाना नहीं बना है, जाएगा तब बनेगा।
अच्छा, पहले तय किया, पहले मतदान फिर जलपान। हाँ?
हाँ हाँ।
कैसा काम हुआ पाँच साल में?
ठीक हुआ है।
हाँ?
ठीक हुआ है।
अच्छा, और ये
घर द्वार नहीं दिया, लोग भूखा मरता है, कितना आदमी कमाएगा कितना खाएगा। लोग तो हम लोग तो मजदूरी करने वाला है खेत के, तो हम लोग के कहाँ कुछ दिया, न खेती ना न बाड़ी है, न घर है, न दुआर है।
ठीक है, आ, आपका क्या नाम है?
बीना देवी।
अच्छा, आप क्या कहेंगी, पाँच सालों में देश में कैसा काम?
ठीक है, ठीक है चल रहा है।
हाँ? अच्छा, तो नेताओं का भाषण सुनी है चुनाव के दौरान?
हाँ सुने।
किसका अच्छा लगा?
किसका अच्छा?
बहुत लोगों ने वादा किया ना गारंटी, तो किस पर भरोसा है?
भरोसा किस पर भरोसा रखे अभी?
आप आपने परिवार के साथ आई हैं, सबके साथ?
सबके साथ। हाँ। सब।
तो क्या सोच कर आई? कुछ सोचा है जब वोट डालने यहाँ पहुंची होंगी तो कुछ तो मन में सोच कर आई होंगी?
हाँ।
क्या सोचा, किस बात पर वोट?
बढ़िया चले, बढ़िया चले अथी और ठीक है।
हाँ, अभी तक कैसा चल रहा? ठीक है।
हाँ।
अच्छा, आप क्या कहेंगी, क्या सोच कर आई?
क्या कहे, वो जो था ना, क्या कहते हैं उसको, सहारा इंडिया, उसका पैसा नहीं मिला, गरीब आदमी का पैसा फंसा हुआ है।
अच्छा, हाँ, ये भी चुनाव में मुद्दा रहा है, आपको मालूम होगा नेताओं ने इस पर बातें रखी।
हाँ, ये ठीक बात नहीं है। गरीब आदमी एक रुपया जमा करता है और पैसा गायब है।
अच्छा, महिलाओं में बहुत ज़्यादा उत्साह देखने को मिल रहा है, लंबी कतार महिलाओं की, पुरुषों से ज़्यादा महिलाएं दिख रही हैं, क्या वजह है? हुँ? क्या वजह है इसकी, क्या कहेंगी?
नहीं, ठीक है।
तो देखिए, अलग अलग मुद्दे जरूर मन में हैं लोगों के और उन मुद्दों को ध्यान में रखकर जो है लोग यहाँ पर वोट डाल रहे हैं। यहाँ देखिए पुरुषों की भी कतार। क्या नाम है आपका?
मोहम्मद असलम।
अच्छा, क्या सोचा है, मुद्दा क्या है?
मुद्दा यहाँ अभी फ़िलहाल ठीक है और सोचने के क्या है, देखते हैं आगे क्या होता है। वैसे भी आने वाला हर सरकार तो चोर बेईमान होते हैं, कोई काम नहीं करते हैं ढंग से। हाँ, वोट देने के बाद फिर अपना अपना घर पे रहते, आते नहीं है यहाँ।
आप क्या कहेंगे, क्या नाम है आपका?
लाल बहादुर पासवान।
क्या कैसा रहा पाँच साल, देश में काम हुआ?
कोई विशेष वैसा नहीं है, बने हुए के सब देखते हैं, गरीब को कौन देखता है।
बने को सब देखते हैं, बने को वो भी देखते हैं, गरीब को कौन देखता है, कौन पूछता है। अब घर द्वार जो भी पहले से वो भी सब बंद।
किस पे भरोसा है? बहुत सारे लोगों ने वादा किया ना, उसकी बात सुनी होगी आपने।
अब किस पर बोला, सब तो जीत के जाते हैं तो वही करते हैं, जीत के जाने के बाद में तो सब तो वही करते हैं।
ठीक है, तो आप देखिए जो वोटिंग प्रतिशत है, मुझे लग रहा है कि यहाँ पर बहुत अच्छा देखने को मिलेगा और ख़ास तौर से जो महिलाओं का जो वोट है वो पिछले चरण में जैसा हमने बताया कि बहुत ही ज़्यादा था पुरुषों के मुकाबले, शायद इस बार भी ऐसी तस्वीर देखने को मिले।
जी। हम्म। बिल्कुल नीतीश, और आपकी बातचीत मैंने सुनी, महिलाओं को तो वैसे भी साइलेंट वोटर कहा जाता है और वैशाली के वोटर्स ये बता रहे हैं कि कोई खुश है, कोई आहत है, हर किसी के अपने अपने मुद्दे हैं और उन्हीं मुद्दों को लेकर आज मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए पहुंचे हैं। वहीं छठे चरण में अनंतनाग राजौरी सीट पर भी आज वोटिंग हो रही है। तीसरे चरण में दरअसल यहाँ वोटिंग होनी थी लेकिन उसे कैंसिल करवा दिया गया, अब छठे चरण में हो रही है। लेकिन अनंतनाग से उम्मीदवार पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती धरने पर बैठ गई हैं। उन्होंने ये आरोप लगाया है कि पीडीपी के कई पोलिंग एजेंट्स को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि अगर जम्मू कश्मीर के एलजी को इतना ही डर लगता था तो कहते मैं खुद ही चुनाव नहीं लड़ती। महबूबा मुफ्ती ने प्रशासन पर गुंडागर्दी और EVM से छेड़खानी का भी आरोप लगाया है और इन आरोपों के साथ वो धरने पर बैठ गई हैं। सुनिए।
उसमें हमें हमें तो गिनती ही हम भूल गए हैं। आप देखिए अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट के हर थाने में आपको पीडीपी के पोलिंग एजेंट मिलेंगे, चाहे अशमुकाम हो, पहलगाम हो, दयालगाम हो, अनंतनाग हो, बिजबिहाड़ा हो, आप आप जहां भी जाएंगे, कुकरनाग, लारनू, वेरीनाग, हर जगह हमारे लोग बंद है। और जहां लोगों को बंद नहीं करते हैं वहां मशीनें बंद की गई हैं। आप गडोल में मशीन बंद है और भी कई जगह पे मशीन को खराब करने की शिकायत आ रही है, सिर्फ महबूबा मुफ्ती को रोकने के लिए। मैं एलजी साहब से कहना चाहती हूँ, अगर आपको मुझसे इतना डर लगता है महबूबा मुफ्ती से, मुझे सीधे कहना था मैं इलेक्शन ही नहीं लड़ती।
महबूबा मुफ्ती को आपने सुना, सीधे सीधे एलजी को ये कह रही हैं कि अगर आपको इतना डर लग रहा था तो मुझे कहते, मैं चुनाव ही नहीं लड़ती। साथ ही उन्होंने धरने पर बैठकर ये आरोप लगाया कि उनकी पार्टी के वर्कर्स को बीती रात से हिरासत में लेना शुरू कर दिया गया है और बहुत सारे ऐसे पोलिंग बूथ्स हैं अनंतनाग राजौरी में जहां उनके जो समर्थक हैं उनको जाने नहीं दिया जा रहा है और इसके साथ ही वो EVM पर से छेड़खानी का भी गंभीर आरोप लगा रही हैं। आपको बता दें कि पोलिंग एजेंट्स को अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है इन आरोपों के साथ और साथ ही EVM से छेड़छाड़ की जा रही है। ये भी आरोप महबूबा मुफ्ती जो पीडीपी की चीफ है उनकी तरफ से लगाया गया है और इस सीट पर बतौर उम्मीदवार वो चुनावी मैदान में भी हैं। इस सीट पर तीसरे चरण में चुनाव होना था लेकिन तीसरे चरण के इस सीट के चुनावों को रद्द करा के अब छठे फेज में यहाँ वोटिंग हो रही है।